हेलो गाईज तो कैसे आप सब लोग मेरे नाम धरनज है और आप देख रहे हो सलिस्टार गेमिंग तो गाईज आज की इस वीडियो का टाइटल तो आप सभी लोगों ने पढ़ी लिया होगा कि क्या मतलब पोको एफवन इन 2020 मार्च इस वीडियो में बताने वाला हूं कि क्या आप लोगों को पोको एफवन लेना चाहिए और भी कुछ बहुत सारे इशूस हैं जो पोको एफवन के बारे में हैं फिर कुछ पॉइंट्स हम कह सकते हैं जिसके ओपर हम यहां पर अभी बात करने वाले हैं जो पॉइंट्स मैंने आज की वीडियो के लिए सोचे हैं यह मतलब मेरे खुद के एक्सपीरियंस से बतायों पॉइंट्स हैं ऐसा नहीं है कि मैं कि शोर की वीडियो देखके या फिर तो की देखो यूट्यूब पर आपको बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर मिलेंगे जो कि खुद पोको को पबजी खेलने के लिए यूज तक नहीं करते हैं और उनके रिव्यूज में वो डालते हैं कि पोको एफवन दा बेस्ट गेमिंग फोन एवर यह वह बहुत कुछ ऐसी डाल देते हैं तो गाइस मैं खुद एक कॉंपरिटेव खेलने वाला प्लेयर हूं मतलब इतना ज्यादा अच्छा नहीं है बट ठीक है कॉंपरिटेव खेलता हूं मैं तो मुझे पता है कि इस डिवाइस का क्या परफॉर्मेंस है वहां पर इस वाली वीडियो में हम लोग बात करेंगे क पब जी के मतलब क्या क्या सेटिंग्स हैं और मतलब क्या क्या इसमें कुछ-कुछ इशूज जो मेरे को लगे थोड़े बहुत इशूज जो होते हैं और क्या ये गुड़ चॉइस है आगे आने वाले टाइम में मतलब आगे का मतलब है कि 2020 में मार्च में या फिर अगर प्लूस अगर बात नो तो पब को में चलता है स्मूद प्लस एक्स्ट्रीम एफ फ्रेइमक्न मिल जाता है एंड कि शिरफ 40 फ्रेइमरेटि और 45 max fps आपको वहाँ पर मिलेंगे और दूसरी बात कि यार देखो जैसे कि मतलब extreme पर हमें 60 fps मिल जाता है यह बात कई लोगों को clear नहीं होती है कि 60 कितने है 50 कितने है तो extreme पर हमें 60 fps मिल जाता है और ultra पर हमें 45 to 50 fps मिलता है यह जो भी आप game देख रहे हो यह recorded है 60 fps में Poco F1 के अंदर लेकिन वीडियो में 30 fps ही चल रही होगी यूट्यूब पे तो 60 fps वैल शायद मैं डाली नहीं और पहली तो यह थी game settings क्या क्या है दूसरी बात यह है कि जो इसका heating issue है मतलब बहुत सारे लोगों ने कहा है कि भाई Poco में heating issue है Poco में heat होता है Poco में heating problem आती है तो वाईस आप सभी लोगों को एक चीज़ बताना चाहूंगा कोई भी अगर आप gaming phone लेते हो ना वह heat होगा ही होगा वही है कि heat management किसकी कितनी इची होती है तो Poco की यार मैं बहुत खे 23 डिग्री हद करके 45 डिग्री आज तक कभी शायद टच हुआ होगा 45 डिग्री से उपर बिल्कुल नहीं गया and 45 डिग्री इस लाइक नॉर्मल क्योंकि snapdragon 845 आपके पास जो कि 2018 का प्रोसेसर है तो काफी ठीक है मतलब स्नापड्राइगन 845 के साब से 45 डिग्री तक यह पहुंच सकते हैं तो काफी कोई मतलब चिंता करने वाली बात नहीं है हीटिंग इशू के बाद चलते हैं यहाँ पर टच इशू की तरफ अब यार देखो बहुत सारे लोग कहिए कि नहीं हमारे पोको में टच इशू नह लगेगा आपको इस चीज का पता तब लगेगा जब आप लॉंग रन में गेम खेल रहे हो या फिर साथ में आप रिकॉर्डिंग वगेरा कर रहे हो मतलब जहां पर रेंडरिंग पावर ज्यादा की ज़रत होती है अगर आप वहां पर देखोगे पोको को तो वहां पर होता है next आते हैं screen bleeding की जो हमारा third point थो क्रीalon बलीडिंग क्यों क्यों होता है कि touchscreen के नीचे के फोन में आ सकती है에 प्रॉलम तो आप जैसे फोन आते है आपके पास उसको किजिये और उसको फिर मतलब रिप्लेस करवा लीजिए ज़ल्दी से जल्दी ताकि यह problem आपको बाद में कोई दिक्कत ना दे तीन चीज हमारी हो चुकी है गाइस उसके बाद आतम तीन चीज होगी है चार चीज हो चुकी है वैसे देखा जाए तो पबजी की game settings हो चुकी है hitting issue के बारे हमने बात कर लिया टच इशू इसमें है बट वही है कि अगर आप नॉर्मल वैसे खेलते हैं तो आपको ज्यादा पता नहीं लगेगा लेकिन अगर आपको recording करनी है streaming करनी है तो आपको काफी पता लगेगा और चौती थी का स्क्रीन ब्लेडिंग की तो वह आपको बता चुका हूं कि स्क्रीन ब्लेडिंग कभी कबार होती है किसी किसी के फोन में होती है मेरे वाले फोन में बिल्कुल नहीं है पांच मुहीं में से यूज कर रहो हू और सबसे जो बड़ा सवाल आता है कि is it worth to buy Poco F1 in 2020, March, April मतलब समझ जाओ, March and April में आप क्या Poco F1 को खरीज सकते हो क्योंकि इस टाइम पर इस डिवाइस का जो प्राइस चल रहेगा इस वो चल रहे है अभी यहाँ पर 16-18,000 रुपए के बीच में आपको इसके सारे वेरियंट्स अवेलेबल हो सकते हैं मतलब हाइस ट्राइज 17,000 रुपीज में आपको यहाँ पर इसका 8GB और 26GB वेरियंट मिल जाएगा तो मिरको लगता ही गाइस काफी अच्छी यह डील्स हैं लेकिन यार क्या ही फोन सही में वर्थ इट है कि आप इतने पैसे लगा के अब 2020 में March and April में इस फोन को लें तो इसके बारे मैं आपको तीन या चार चीज़ें बताता हूँ देखो दो टाइप के प्लेयर्ज होते हैं एक होते हैं जिनको सिरफ गेम खेलनी है और दूसरे होते हैं जिनको रिकॉर्ड करनी है और YouTube वगेर अपनी वीडियोज अपलोड करनी है तो गाइस मैं वो बंदा हूँ जिसको डेली का रिकॉर्ड करना होता है YouTube पे अपनी वीडियोज अपलोड करनी होते है लाइव स्ट्रीम करनी होती है तो अगर मेरी बात मानो मेरे experience से मैं बता रहा हूँ कि अगर आप ये सोचते हैं कि आप Poco को यूज करके live stream कर लोगे और आपका game बहुत smooth चलेगा तो भाई बिल्कुल गलतो क्योंकि जो touch issue है वो magnify हो जाता है जैसी आप live stream start करोगे न जो आपका game है वो चिपकने लगेगा जो आपका touch issue है तो वो magnify हो जाएगा मतलब कि touch में आपको काफी problem आने लग जाएगी कि आप touch करोगे वो touch नहीं होएगा दुबारा आपको तब करना पड़ेगा कहीं कहीं थोड़ा बहुत कई बार ऐसे problem आ जाती है तो वो problem आईगी आपको touch issue में थोड़ी बहुत और guys उसके बाद अगर हम बात करें heat भी करेगा अगर आप साथ में streaming करोगे और lag तो करेगा क्योंकि आर देखो मतलब 2 साल पुराना प्रोसेसर है भी इसमें तो इतना कोई जादा आप उसे वो नहीं मान सकते कि आपको एक flagship performance यहाँ पर 16 से 18,000 रुपए के बीच में देखने को मिले तो guys इसी के साथ मतलब और चीज़े बताते हैं आपको कि कौन वो लोग हैं जो मतलब इस Poco F1 को ले सकते हैं इस टाइम पे तो guys Poco F1 इस टाइम पर वो लोग ले सकते हैं जैसे कि जो अंडर डॉग प्लेयर हैं जैसे कि मैं हूँ भाई तो मैं इस टाइम पर अंडर डॉग प्लेयर हुए क्योंकि मैं बहुत जादा हाई लेवल पर अफिर अच्छे लेवल पर नहीं खेल रहा हूँ तो मैं ले सकता हूँ अर Poco F1 क्योंकि मिरे को अपने आप लेना है अपनी अलाउंस के हिसाब से लेना है अपने बजट के हिसाब से लेना है क्योंकि इसमें मैं खेल के अपने स्किल्स इंप्रूव करके फिर आगे कहीं और किसी टूर्णामेट में खेल के वहां से जो मेरे पास आएगा उससे मैं कुछ अच्छा कोई डिवाइस ले सकता हूँ तो वो एक अलग चीज हो जाती है और साथ में अगर मेरी बात माने तो इस टाइम पे 16-17,000 रुपए आप अगर Poco F1 में लगा रहे हो उससे बेटर मेरी मानो तो आप थोड़े से पैसे और बचाओ मतलब अराउंड आप 25,000 तक का अपना बजट करो 25,000 तक में आपको यह जाएज वन प्लस का फोन मिल सकता है वन प्लस 7 अवैलेबल करवा सकते हो आप मतलब कुछ बैंक आफर्स वगरे लगाके और उसी के साथ-साथ आपको Redmi K20 Pro मिल सकते हैं जिसमें की 855 प्रोशेसर है तो वो काफी अच्छी चॉइस रहेंगी as compared to Poco क्योंकि यार Poco अब थोड़ा सा out of date होता जा रहा है क्योंकि 2-3 साल पुराना phone हो चुका है अभी है तो अगर मेरी बात माने तो जो सिरफ जिन्होंने game खेलनी है वो Poco F1 no doubt ले सकते हैं बट अगर आपको gaming के साथ streaming करनी है आपको videos record करनी है videos को upload करना है आपको YouTube पर अच्छी quality अच्छा gameplay चाहिए आपको while recording तो आप लोगों को लेना है यहाँ पर कोई और phone जो कि Poco F1 से बैटर है जिसमें कि Snapdragon 855 है या फिर 855 plus है जो कि थोड़ा सा और आपको अपना budget increase करना है so guys यही कहना चाहूँगा मैं कि Poco अभी यहाँ पर जो choice होगी वो सिरफ अगर किसी को gaming करनी है तो वो बंदा ले सकते हैं आपर take it as from my experience कि मैं experience कर रहा हूँ सिरफ game खेलते हो मेरो कोई issue नहीं आता है लेकिन अगर मैं gaming के साथ यहाँ पर streaming स्टार्ट कर दूँ तो थोड़ा बहुत lag मुझे देखने को मिलता है so concluding this video guys कि आप सभी को अगर Poco लेना है तो make sure कि आप सिरफ gaming के लिए लें अगर आपको streaming करनी है तो better go for OnePlus और K20 Pro so guys मैं मिलूँगा आज मतलब यहर मैं मिलूँगा तो इस video करते हैं यहीं पर end और मैं मिलूँगा आप सभी से अगली live stream में आप फिर अगली video में तब तक के लिए काईस देखते रहिए खुश रहिए जैहिंद वंदे मातरम भाई लोग